हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करने वाले टेक्निकल असिस्टेंस बी और टेक्नीशियन ए रिक्रूटमेंट का फॉर्म को कैसे फिलअप करना है, ठीक है। डीआरडीओ की तरफ से फॉर्म आई हुई है, 1901 पोस्ट टोटल निकाली गई है। तो इसमें दोस्तों हम पूरा डिटेल आपको स्टेप बाय स्टेप फॉर्म को फिलअप करके आपको दोस्तों अभी दिखाने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल से बने रहिएगा, हम ऐसे ही लेटेस्ट जॉब रिलेटेड वीडियो लेकर के आपके सामने आते रहते हैं। सो दोस्तों फॉर्म को अप्लाई करने से पहले आप थोड़ा सा डेट के बारे में जान लीजिए। इसका स्टार्टिंग डेट दोस्तों तीन नौ दो हज़ार बाईस रहने वाला है और तेईस नौ दो हज़ार बाईस तक इसका जो सो क्लोजिंग डेट रहेगा, ठीक है। इसके बीच में आपको दोस्तों यहाँ पे अप्लाई कर देना है। आपका एग्ज़ाम होगा टीयर वन, सिर्फ एक एग्ज़ाम लिया जाएगा, सीबीटी बेस्ड होगा वो एग्ज़ाम, ठीक है। अब यहाँ पे एज लिमिट का बात करें, अठारह से अट्ठाईस साल का कैंडिडेट इसका आवेदन कर सकता है। अब यहाँ पे बात करते हैं दोस्तों टेक्निकल पोस्ट के बारे में। तो बेसिकली यहाँ पे दो तरह का पोस्ट निकाली गई है, जिसमें टेक्निकल असिस्टेंस बी और टेक्नीशियन असिस्टेंस ए के नाम से है, ठीक है। यहाँ पे देखिए टेंथ क्लास पास आउट वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, आईटीआई वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। डिप्लोमा डिग्री रिलेवेंट डिसिप्लिन में अगर आपका है तो आप जो सो इसको अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए इसको पूरा स्टेप बाय स्टेप आपको इसको फॉर्म फिलअप करके बताते हैं। सबसे पहले आपको दोस्तों जो हम लिंक देंगे उस पर क्लिक करना, उसके बाद फिर आपको रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना पड़ेगा, या फिर दोस्तों डायरेक्ट ये वाला पेज खुलेगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए इस पे ये पेज खुलेगा, आपको इस तरह से दोस्तों कुछ पेज आएगा। तो आपको घबराना नहीं है, ऐसा नहीं सोचना कि यहाँ पे क्या दिख रहा है, ठीक है। आपको क्या करना है, सिर्फ आपको स्वैप अप करना है नीचे अपने फ़ोन को, और यहाँ पे देखिए इसको ऑन करना है, ठीक है। इसको ऑफ कर दिए और जो आपका स्क्रीन है उसको रोल करना है, ठीक है, इस तरह से। देखिए हमने रोल किया, पूरा डिटेल फिर से आ गया, ठीक है। तो इस तरह से आ गया। अब इसके बाद फिर दोस्तों यहाँ पे जो भी है डिटेल जो मांग रहा है वो उसको फिल करना है, उसके बाद जो सो हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो चलिए फटाफट हम जो सो फिल करके आपको बताते हैं। यहाँ पे देखिए आपका पूरा नाम लगेगा, ठीक है। यहाँ पे जो सो कैंडिडेट का फिर से नाम लगेगा, ठीक है। उसको कंफर्म करने के लिए आपका mobile number, active mobile number रहना चाहिए, और फिर यहाँ पे कंफर्म मोबाइल नंबर, यहाँ दोनों सेम मोबाइल नंबर डालना है, ठीक है। आपका ईमेल आईडी, ईमेल आईडी, उसके बाद फिर एक अल्टरनेट मोबाइल नंबर भी आपको दोस्तों यहाँ पे डालना पड़ेगा। उसके बाद फिर सुरक्षा कोड डालना पड़ेगा, ये वाला कैप्चा यहाँ पे आप देख सकते हैं कैप्चा है। उसके बाद फिर दोस्तों रजिस्टर पे क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पे रजिस्टर पे दोस्तों यहाँ पे क्लिक करना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए फटाफट हम फिल करके आपको दोस्तों नेक्स्ट स्टेज पे लेकर के जाते हैं। सो फ्रेंड्स आप यहाँ पे देख सकते हैं पूरा डिटेल जो सो फिल कर चुके हैं, यहाँ पे कैप्चा भी डाल चुके हैं। चलिए रजिस्टर पे क्लिक करते हैं, उसके बाद देखते हैं क्या होता है। तो इस तरह के दोस्तों यहाँ पे पॉपअप खुलेगा, उसका फिर आपको ओके पे क्लिक करना है। जब आप ओके पे क्लिक कीजिएगा तो आप जो सो नेक्स्ट पेज में चल जाइएगा, ठीक है।
सो फ्रेंड्स आप यहाँ पे देख सकते हैं हम जो सो नया पेज पे आ चुके हैं, यहाँ पे इस तरह का कुछ पेज आएगा, ठीक है। तो आपको क्या करना, आपको अपना ईमेल चेक करना, वहाँ पे जो सो आपको लॉगिन आईडी और जो सो पासवर्ड वहाँ पे जो सो प्रोवाइड किया गया होगा। तो चलिए हम अपना लॉगिन आईडी और जो सो ईमेल ईमेल में जो आया हुआ है पासवर्ड उसको हम चेकआउट करते हैं, उसके बाद फिर आगे का प्रोसेस किया जाएगा। तो आपको भी इसी तरह दोस्तों चेक करके उसके बाद आगे का प्रोसेस जो सो करना है। सो फ्रेंड्स यहाँ पे जो सो मेरा पासवर्ड आ चुका है। देखिए मैंने मेल चेक किया था लेकिन वहाँ पे नहीं आया था, ठीक है। तो जो मैंने अभी अपना मोबाइल नंबर दिया था उस पर जो सो पासवर्ड आया था, तो हम जो सो वही वाला डाले हैं। और अगर आपका भी कुछ ऐसा प्रॉब्लम होता तो आप अपना मोबाइल नंबर भी चेक कीजिएगा जो आपने मोबाइल नंबर दिया होगा, ठीक है। तो वहाँ पे भी जो सो कभी-कभी पासवर्ड आता है अगर मेल पे नहीं आया होगा तो। तो यहाँ पे देखिए वो हम डाल चुके हैं, ईमेल आईडी और पासवर्ड डाल चुके हैं, यहाँ पे सुरक्षा कोड भी डाल चुके हैं। तो आगे का स्टेज हम आपको बताने वाले हैं। तो दोस्तों यहाँ पे जब आप सबमिट कीजिएगा तो इस तरह का कुछ पेज खुलेगा, यहाँ पे अपडेट पासवर्ड करके यहाँ पे आएगा। तो आपको क्या करना है, आपको नया पासवर्ड दोस्तों यहाँ पे बनाना है, ठीक है। यहाँ पे देखिए पासवर्ड बनाने का जो नियम है यहाँ पे लिखा हुआ, new password should have minimum eight character आपका रहना चाहिए, ठीक है। और वहाँ पे देखिए अल्फ़ा नंबरिक और कैरेक्टर दोनों आपको लगेगा, ठीक है। यानी अपना कोई भी ए बी सी डी वाला अक्षर और एक दो तीन वाला भी अक्षर आपको इसको डालना पड़ेगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे करंट पासवर्ड यहाँ पे आपको डालना है, जो करंट पासवर्ड था वो आपको जैसे यहाँ पे डाल दिए, जो आपका मैसेज में आया था उसके बाद फिर यहाँ पे नया पासवर्ड आपको खुद से बनाना है। तो चलिए हम अपना पासवर्ड बनाते हैं, उसके बाद फिर आगे का प्रोसेस आपको सो बताने वाले हैं। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने जो सो अपना पासवर्ड बना लिया है और यहाँ पे हम सबमिट करने वाले हैं। देखिए यहाँ पे अपडेट पे जब आप क्लिक कीजिएगा, password should have minimum eight alpha numeric character, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए हम आठ से कम डाले हैं, तो हम लास्ट में क्या करते हैं एक लगा देते हैं, ठीक है। अपने पासवर्ड में जो सो एक लगा देते हैं, तो कितना हो गया, शायद हो जाना चाहिए अबर। चलिए फिर से हम जो सो पासवर्ड डाल के देखते हैं। तो दोस्तों जैसे ही पासवर्ड अपडेट होगा उसके बाद फिर इस तरह का कुछ पॉपअप आएगा, उस पर जो लिखा वो वो आपको बता देते हैं। जो आप अभी आपका देखिए फ़ोटोग्राफ चाहिए, हस्ताक्षर चाहिए, ठीक है, दसवीं का मैट्रिक क्लास का दोस्तों यहाँ पे जो सो फाइनल मार्कशीट और जो सो चाहिए, उसके बाद फिर अनिवार्य शैक्षणिक योग्यता का जो सो डॉक्यूमेंट वगैरह चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए हर एक जो है वो 50 के बी या फिर 40 के बी आपका इमेज साइज़ रहना चाहिए, ठीक है, उससे ज़्यादा नहीं रहना चाहिए। जब आप फ़ोन से दोस्तों यहाँ पे फ़ोटो जब लीजिएगा तो आपका जो सो ज़्यादा एम बी का बनेगा, तो उसको आपको प्ले स्टोर में जाना है, क्यू रिड्यूस लाइट करके एक ऐप आता है उसको डाउनलोड करना है। उसके बाद फिर उस पर जब आप फ़ोटो अपलोड कीजिएगा उसका फिर मनचाहा आप जितना के बी बनाना चाहते हो उतना के बी में बना सकते हैं, ठीक है। तो वो ऐप आप डाउनलोड कर लीजिएगा। उसके बाद फिर सारा डॉक्यूमेंट को स्कैन करने के बाद आप जो सो यहाँ पे आइएगा, उसके बाद फिर कंटिन्यू पे क्लिक करना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद नोट एप्लीकेशन सेव्ड एट इस तरह करके दोस्तों यहाँ पे आ रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे न्यू एप्लीकेशन पे यहाँ पे आपको दोस्तों क्लिक करना पड़ेगा।
तो दोस्तों अगला स्टेज में इस तरह का पेज खुलेगा, ठीक है। जब आप क्लिक कीजिएगा न्यू रजिस्ट्रेशन पे तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे पद का नाम चूज़ करने के लिए ऑप्शन आएगा। देखिए हम यहाँ पे सीनियर टेक्निकल असिस्टेंस बी का पोस्ट को हम फिल कर रहे हैं, तो उस पर हमने क्लिक किया। उसके बाद फिर यहाँ पे आने के बाद देखिए आप किस ब्रांच से हैं वो आपको इसे सेलेक्ट करना है। तो देखिए हम इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स में हमने डिप्लोमा किया है, तो उसको हम दोस्तों यहाँ पे क्लिक करते हैं। अब यहाँ पे देखिए क्या आपके पास एडवर्टीज के अनुसार अनिवार्य शैक्षणिक योग्यता है, तो यानी हाँ, तभी तो हम फॉर्म को फिल कर रहे हैं। अब यहाँ पे देखिए candidate for B of B E B tech M S C M tech P H D है या फिर नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे नो करना है, ठीक है। अगर आपने पास आउट किया तो यस कर सकते हैं। अब यहाँ पे चूज़ डिग्री पे, तो यहाँ पे अब आप आपने जो सो यहाँ पे देखिए ब्लॉक हो गया ये वाला सेक्शन, ठीक है। वर्क का बात करें कैटेगरी, तो आप किस कैटेगरी से आते हैं, तो हम दोस्तों यहाँ पे ओबीसी पे आते हैं। तो ओबीसी पे हम जो सो आज जो सो क्लिक करते हैं, यहाँ पे दो ऑप्शन आ रहा है, तो नॉन क्रीमी लेयर पे दोस्तों यहाँ पे हम क्लिक करते हैं। उसके बाद डेट ऑफ जो सो सर्टिफिकेट नंबर वगैरह सो आपको चाहिए, ठीक है, तो उस पर दोस्तों यहाँ पे डालना पड़ेगा। तो दोस्तों हमने यहाँ पे सारा जो सो जो भी मांग रहा था वो फिल कर चुके हैं। एक बार हम आपको पूरा बता देते हैं। देखिए यहाँ पे सबसे पहले पोस्ट पद का नाम आपको डालना, उसका फिर उसके जो सो आपने किस विषय से किया है, डिप्लोमा डिग्री या फिर कोई भी चीज़, वो यहाँ पे डालना है, ठीक है। उसके बाद फिर क्या आपने बीटेक वगैरह किया है, तो देखिए हमने नहीं किया तो यहाँ पे नो कर दिए हैं, ठीक है। और यहाँ पे बात करते हैं कैटेगरी यहाँ पे चूज़ करना दोस्तों, और उसका फिर वहाँ यहाँ पे कास्ट सर्टिफिकेट नंबर यहाँ पे डालना है, कब वो इशू हुआ था कास्ट सर्टिफिकेट लेटेस्ट लेटेस्ट वाला वो यहाँ पे डालना है। उसके बाद फिर देखिए जब आप वहाँ पे देखिएगा तो वहाँ पे अनेक्सर करके कुछ लिखा हुआ होगा, ठीक है। अपने कास्ट में आप देखिएगा तो अनेक्सर करके यहाँ पे कुछ लिखा हुआ होगा, ठीक है। तो देखिए इस तरह करके लिखा हुआ होगा, तो उसको आप देखना है, उसका फिर वन लिखा है या फिर टू वो यहाँ पे डालना है, ठीक है। उसका फिर स्टेट झारखंड, क्या आप दिग, दिग, दिव्यांग है तो नहीं, ठीक है। उसका फिर यहाँ पे सब कुछ छोड़ देना। उसका फिर क्या आप अल्पसंख्यक समुदाय से हैं, तो देखिए हम नहीं हैं तो नहीं कर दिए। क्या आप एक सर्विसमैन हैं तो नहीं। उसके बाद फिर देखिए यहाँ पे दोस्तों डिसेबल है तो नहीं। उसके बाद फिर यहाँ पे देखिए क्या आप कश्मीर से हैं तो हम नहीं है तो नहीं कर दिए। उसके बाद फिर क्या आप सरकारी नौकरी करते हैं तो नहीं। उसके बाद फिर यहाँ पे आधार कार्ड, यहाँ पे पहचान पत्र के नाम से यहाँ पे दोस्तों मैंने आधार कार्ड डाला है, यहाँ पे देख सकते हैं ये वाला। उसका फिर वो कहाँ से जो सो रजिस्टर है, तो देखिए इंडिया के लेवल से आधार कार्ड को वैलिड किया जाता है, तो इंडिया यहाँ पे सेलेक्ट कर दिए हैं। उसके बाद फिर यहाँ पे देखिए और सब कुछ छोड़ देना। शारीरिक मापदंड में दोस्तों यहाँ पे आपका कितना सेंटीमीटर हाइट है, वेट कितना, वो सब डालना है। परीक्षा का विवरण यहाँ पे देखिए सेंटर आपको चूज करना, तो यहाँ पे तीन सेंटर यहाँ पे दोस्तों हम डाले हैं, ठीक है। तीनों अलग रहना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे हालांकि जैसे रांची यहाँ है तो यहाँ पे रांची सेलेक्ट करने का, यहाँ पे भी रांची सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिल जाएगा, लेकिन जब आप इसको सबमिट कीजिएगा तो जो सो नहीं होगा, ठीक है। इसीलिए अलग-अलग यहाँ पे डालिए, ठीक है। उसके बाद फिर बात करते हैं जन्म तिथि यहाँ पे दोस्तों आपको डालना पड़ेगा। उसका फिर आप मेल फीमेल जो भी डालना है, उसका फिर अपना फादर्स नेम, मदर्स नेम, एड्रेस में दोस्तों यहाँ पे एड्रेस लाइन वन में यहाँ पे देखिए ग्राम डालना, पोस्ट, उसका फिर थाना, डिस्ट्रिक्ट डालने के लिए यहाँ पे देखिए अलग से आपको सेक्शन मिल जाएगा। स्टेट के लिए अलग से सेक्शन आपको मिल जाएगा, पिन कोड के लिए भी अलग से आपको सेक्शन मिल जाएगा। ऐसा नहीं कि यहीं पे सारा जो सो आपको डाल देना है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट ऐसा गलती करते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए हो गया, उसका फिर सेम एज परमानेंट एड्रेस यहाँ पे जब आप क्लिक कीजिएगा तो देखिए पूरा अपने आप फॉर्म फिलअप हो जाएगा, ठीक है। तो ये वाला है। उसके बाद फिर देखिए यहाँ पे आपको क्लिक करना नॉर्मली ये वाला टिक पे, तो पूरा ये वाला पूरा जो सो अपने आप फिलअप हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे कुछ नहीं करना है, यहाँ पे सबमिट करना है। उसके बाद फिर आगे का प्रोसेस जो होगा वो हम आपको इसको बताने वाले, ठीक है। चलिए देखते हैं एक बार, कुछ एरर आया, वो क्या एरर आया वो वहाँ पे जो सो देख लेते हैं। देखिए please enter Aadhaar card number, ठीक है। तो यहाँ पे आधार कार्ड नंबर डालना तो हम यहाँ पे डाल देते हैं नाइन सेवन। तो जो एरर आया था वो हम डाल चुके हैं अपना आधार कार्ड नंबर। अब यहाँ पे देखिए फिर से हम सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करते तो क्या आता है वो देखते हैं। देखिए यहाँ पे अगला पेज दोस्तों यहाँ पे खुल चुका है, Registration request failure continue to home page, ठीक है। यहाँ पे क्या हुआ था हम आपको बता देते हैं। ज़्यादा देरी तक हम दोस्तों आपको जो सो बताने के लिए फॉर्म को जो सो ज़्यादा देरी तक उस पेज को खोल करके रखे थे, इस कारण से ऐसा लिखा। लेकिन आपको घबराने का ज़रूरत नहीं है, अगर आप जल्द जल्द में ये फॉर्म को फिलअप करते तो फिर कोई दिक्कत नहीं होगा। ये था दोस्तों पूरा रजिस्ट्रेशन करने का पूरा डिटेल। अब आगे का डिटेल हम जो सो बताने वाले हैं अगले वीडियो में, कैसे दोस्तों डॉक्यूमेंट पूरा फिल होगा और पूरा डिटेल, ठीक है। तो ये था रजिस्ट्रेशन का छोटा डिटेल। अगर वीडियो अच्छा लगा एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।